दोस्तों नमस्कार, आज वर्ष 2022 का अंतिम दिन है। यह वर्ष किसी के लिए बहुत अच्छा साबित हुआ होगा तो किसी के लिए संघर्षों से भरा रहा होगा, लेकिन नया वर्ष आप सभी के जीवन को खुशियों की सौगात से भर दे, यही दुआ करते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, हम cricket प्रेमी हमेशा सोचते हैं कि यदि भारत Pakistan में बंटवारा नहीं हुआ रहता तो Pakistan के तेज गेंदबाजों और भारत के धाकड़ बल्लेबाजों को मिलाकर टीम पूरे दुनिया की नंबर वन टीम रहती। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको भारत के पहली cricket टीम के बारे में बताने जा रहा हूं, जिसके अधिकांश खिलाड़ी Pakistan जाकर बस गए थे। आखिर ऐसा क्यों हुआ था, इस विषय पर भी चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले यह जानेंगे कि भारतीय टीम में शामिल होने वाला पहला खिलाड़ी कौन था, किस खिलाड़ी ने पहला गेंद खेला था, किसके बल्ले से पहला रन निकला था, किस खिलाड़ी ने पहला चौका और छक्का मारा था और किस खिलाड़ी ने भारत की तरफ से पहला विकेट लिया था। इसके अलावा भी और बहुत कुछ। लेकिन दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे आग्रह है कि जिन भाइयों ने क्रिक बाउंसर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया वो अपना आशीर्वाद दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं आपका इसके लिए सदैव आभारी रहूंगा। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय cricket में भारत का पदार्पण 1932 में हुआ था। भारतीय cricket टीम के पहले कप्तान सी के नायडू थे। उनकी कप्तानी में ही भारतीय cricket टीम ने England का दौरा किया था और अपना पहला इंटरनेशनल मैच खेला था। उस समय टेस्ट मैच तीन दिनों के होते थे, लिहाजा दोनों टीमों के बीच 25 से 28 जून तक लॉर्ड्स के मैदान पर एकमात्र टेस्ट मैच का आयोजन किया गया था। इस मैच में भारत अपना पहला टेस्ट एक सौ उनसठ रनों से हार गया। अब दोस्तों बात करते हैं भारतीय टीम में शामिल होने वाला पहला खिलाड़ी कौन था। राजकोट में जन्मे Amar Singh लोढ़ा दाएं हाथ के मध्यम गति के तेज गेंदबाज और निचले क्रम के प्रभावी बल्लेबाज थे, जिन्होंने सात टेस्ट मैचों में हिस्सा लिया था। वे भारत के पहले तेज गेंदबाज और ऑलराउंडर थे। इसके अलावा टेस्ट cricket में अर्धशतक लगाने वाले एवं छक्का लगाने वाले वे पहले भारतीय बल्लेबाज थे। बात टीम के दूसरे खिलाड़ी की करें तो मुंबई में जन्मे सोराबजी कोल्हा दाएं हाथ के बल्लेबाज थे। इन्होंने भारत की तरफ से सिर्फ दो मैचों में हिस्सा लिया था। इसके बाद टीम के तीसरे खिलाड़ी पंजाब के जालंधर में जन्मे मोहम्मद जहांगीर खान थे, जो दाएं हाथ के मध्यम गति के तेज गेंदबाज और दाएं हाथ के बल्लेबाज थे। इन्होंने भारत के लिए चार टेस्ट मैच खेले थे। उन्नीस सौ उनतालीस से 1942 तक वे भारतीय cricket टीम के चयनकर्ता के रूप में रहे। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद वे Pakistan चले गए और वहां cricket प्रशासक के रूप में काम किया। चौथा खिलाड़ी कुआलालंपुर में जन्मे लाल सिंह दाएं हाथ के बल्लेबाज और दाएं हाथ के धीमी गति के गेंदबाज थे। लाल सिंह ने भारत की तरफ से केवल एक टेस्ट मैच खेला था। वे भारत की तरफ से टेस्ट खेलने वाले पहले सिख थे और अपने आक्रामक बल्लेबाजी के लिए प्रसिद्ध थे। पांचवें खिलाड़ी कराची में जन्मे नाउमल जुमाल दाएँ हाथ के बल्लेबाज और दाएँ हाथ के लेग ब्रेक गेंदबाज थे। नावमल जुमाल ने भारत की तरफ़ से तीन टेस्ट मैच खेला था और वे भारत के पहले नॉन स्ट्राइकर सलामी बल्लेबाज थे। नावमल जुमाल के नाम भारत की ओर से पहला चौका लगाने का रिकॉर्ड है। पचास के अंतिम दशक में Pakistan क्रिकेट टीम के कोच रहे एवं उन्नीस में राष्ट्रीय चयनकर्ता के रूप में काम किया था। बाद में 1971 में वे भारत आकर बस गए। छठे खिलाड़ी की बात करें तो महाराष्ट्र के फुलगांव में जन्मे जनार्दन नावले दाएँ हाथ के बल्लेबाज और विकेटकीपर थे। वे भारत की ओर से खेलने वाले पहले विकेटकीपर बल्लेबाज थे। नावले ने भारत की तरफ़ से महज दो टेस्ट मैच खेला था। उन्होंने भारत के पहले सलामी बल्लेबाज के रूप में पहली गेंद का सामना किया था तथा पहला रन भी बनाया था। बात सातवें खिलाड़ी की करें तो महाराष्ट्र के नागपुर में जन्मे सीके नायडू दाएँ हाथ के बल्लेबाज और दाएँ हाथ के धीमी गति के गेंदबाज थे। वे टेस्ट मैचों में भारतीय क्रिकेट टीम के पहले कप्तान थे जिन्होंने भारत की तरफ़ से सात टेस्ट मैच खेले। वो भारत के पहले cricketer थे जिन्होंने किसी ब्रांड के लिए विज्ञापन किया था। सन 1956 में भारत सरकार ने सीके नायडू को तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान पद्म भूषण से सम्मानित किया था। सीके नायडू को 1923 में होलकर के शासक ने कर्नल की उपाधि से सुशोभित किया था, जिसके बाद से वे कर्नल सीके नायडू के नाम से प्रसिद्ध हो गए थे। आठवां खिलाड़ी पंजाब के जालंधर में जन्मे नजीर अली थे, जो दाएँ हाथ के आक्रामक बल्लेबाज और दाएँ हाथ के मध्यम गति के तेज गेंदबाज और एक अच्छे क्षेत्र रक्षक थे। इन्होंने भारत की तरफ़ से दो टेस्ट मैच खेला था और उन्नीस में भारत की आज़ादी के बाद नजीर अली Pakistan चले गए और वहाँ प्रशासनिक अधिकारी के रूप में काम किया था। नौवें खिलाड़ी पंजाब के होशियारपुर में जन्मे मोहम्मद निसार थे, जो दाएँ हाथ के बल्लेबाज और दाएँ हाथ के तेज गेंदबाज थे। उन्हें आज़ादी से पहले भारत का सबसे तेज गेंदबाज माना जाता था। मोहम्मद निसार के नाम भारत की ओर से पहली गेंद फेंकने एवं पहला विकेट लेने का रिकॉर्ड है। मोहम्मद निसार और Amar Singh की जोड़ी को 1930 के दशक में सबसे खतरनाक तेज गेंदबाजों की जोड़ी माना जाता था। उन्नीस में भारत की आज़ादी के बाद मोहम्मद निसार Pakistan चले गए थे। दसवें खिलाड़ी मुंबई में जन्मे फिरोज पालिया थे, जो बाएँ हाथ के बल्लेबाज और बाएँ हाथ के धीमे गेंदबाज थे। फिरोज पालिया ने भी भारत की तरफ़ से दो टेस्ट मैच में हिस्सा लिया था। ग्यारहवें खिलाड़ी पंजाब के जालंधर में जन्मे वज़ीर अली दाएँ हाथ के बल्लेबाज और मध्यम गति के तेज गेंदबाज थे। वज़ीर अली ने भारत की तरफ़ से सात टेस्ट मैच में हिस्सा लिया था। इस पहले टेस्ट में ही वज़ीर अली और नजीर अली दोनों भाई एक साथ खेले थे। उन्नीस में भारत की आज़ादी के बाद वज़ीर अली Pakistan चले गए थे। दोस्तों, आपने देखा आज़ादी के पहले की भारतीय टीम के अधिकांश खिलाड़ी भारत की स्वतंत्रता के बाद Pakistan चले गए थे और इस पहले ही मैच में दो भाइयों ने एक साथ टीम में पदार्पण किया था। इसी तरह की रोचक जानकारियों के लिए बने रहिए हमारे साथ और नए साल वर्ष 2023 में और भी बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। आप सभी को नए साल की अग्रिम बधाई। धन्यवाद।